हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और मेरे इस चेस चैनल में आपका स्वागत है। आज का जो ये वीडियो है स्पेशली फीचर करता है how to play against Queen's gambit. ठीक है, तो ये वीडियो का जो स्कोप है वो ये है कि वाइट खेलेगा डी फोर, हम उसके सामने खेलेंगे डी फाइव, और अब अगर वाइट सी फोर खेलता है यानी कि Queen's gambit, ठीक है ना, तो उसके सामने हम कैसे खेलेंगे, तो उसी पे ये वीडियो है। तो यहाँ पे मैं आपको जो रेपर्टरी सजेस्ट कर रहा हूँ वो है पॉन टू ई सिक्स। ठीक है, ये टॉप लेवल पे भी कई बार देखी जाती है और ये काफ़ी पुराना opening है, इसको हम orthodox defence भी बोलते हैं। इसमें क्या है कि ब्लैक है वो टेम्पररी अपना बिशप जो है वो बंद करके खेल रहा है। और दोस्तों एक चीज़ आपको खास बोल दूँ, आप ये वीडियो पूरा देखें, अदरवाइज़ आपने बस थोड़ा देख के ही शुरू कर दिया गेम, तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि आपका बिशप बंद ही रहेगा, ओपन नहीं होगा। ठीक है, तो ध्यान रखना। Pawn to E six, knight C three, D five square, knight F six. Again आप देख रहे हो कि डी फाइव स्क्वायर पे ही फोकस है, ठीक है ना। Bishop G five, again indirectly D five square पे फोकस है। ये बिशप जो है नाइट को पिन कर रहा है और ये डी फाइव स्क्वायर पे वाइट का प्रेशर बढ़ रहा है। ठीक है, क्यों डी फाइव स्क्वायर पे वाइट प्रेशर बढ़ा रहा है? क्योंकि अगर डी फाइव स्क्वायर पे ब्लैक का कोई पॉइंट नहीं रहेगा, मतलब ये पॉइंट नहीं है, तो वाइट जो है वो ई फोर डायरेक्टली खेल सकता है और सेंटर में जो है वो वाइट की पोजीशन अच्छी हो जाएगी। नाइट बी डी सेवन एक छोटा छोटा सा ट्रैप है। यहाँ पे ऑफकोर्स आप नाइट बी डी सेवन के अलावा बिशप टू ई सेवन भी खेल सकते हो, लेकिन क्या ट्रैप है, नाइट बी डी सेवन खेलोगे और अगर वाइट ग्रिडली ये पोन ग्रैब करता है यहाँ पे डी फाइव, तो पोन कैप्चर डी फाइव और आपका बिशप ओपन हो जाएगा। और आप सोच रहे हो यार यहाँ पे पोन तो जा रहा है, वो जा नहीं रहा है, एक्चुअली वो ट्रैप है। नाइट कैप्चर डी फाइव आएगा तो हम खेलेंगे knight capture D five, sacrificing the queen. क्यों? क्योंकि बिशप कैप्चर डी एट तो आएगा bishop to B four check, और जो वाइट है उसको क्वीन डी टू फोर्स खेलना पड़ेगा, और उसके बाद किंग कैप्चर डी एट। और देख रहे हो दोस्तों वाइट है उसके पास, सॉरी ब्लैक है उसके पास एक एक्स्ट्रा पीस है, तो ब्लैक ये गेम इजीली जीत जाएगा। इसलिए बिशप जी फाइव के बाद नाइट बी डी सेवन, अब आया नाइट एफ थ्री। अब हमें इस पोन को सेव करना ज़रूरी है, तो इसीलिए बिशप ई सेवन ए पिन रिमूव कर दिया। अब ब्लैक जो है इस पोन को मार के यहाँ पे नाइट से ये पोन नहीं कैप्चर कर सकता, नॉट ब्लैक सॉरी वाइट। ठीक है, pawn to E three, castle, rook C one. आप सोच रहे हो दोस्तों क्यों वाइट है वो ये बिशप डेवलप नहीं कर रहा और यहाँ पे पोन को नहीं मार रहा। मैं आपको पॉइंट दिखा देता हूँ। देखिए अगर वो बिशप डेवलप जब करता है तब हम सिंपली क्या करेंगे, पोन से पोन मारेंगे और ये जो बिशप की मूव है वो वेस्ट हो जाएगी। मतलब उसको एक बार बिशप डी थ्री खेला, हम इस पोन को मारेंगे तो वापस उसको बिशप कैप्चर सी फोर खेलना पड़ेगा।
ठीक है ना। तो इसीलिए वाइट क्या कर रहा है, वो वेटिंग स्ट्रेटजी इंक्लूड कर रहा है। मतलब वो क्या कर रहा है, बिशप खेलने की जगह से कोई अच्छी सी मूव कर रहा है। तो यहाँ पे रुक सी वन एक अच्छी मूव है। आप रुक को क्या कर रहे हो, ऑलमोस्ट जो फाइल ओपन होने वाली है या जो हाफ ओपन फाइल है उस पर अपना रुक प्लेस कर रहे हो, तो अच्छी मूव है, ठीक है। तो सिमिलरली यहाँ पे ब्लैक है वो भी वही स्ट्रेटजी इंक्लूड करेगा। मतलब क्या करेगा वो, यहाँ पे देखो आप एक एच सिक्स मूव खेल सकते हो, ठीक है, जो मैं कई बार खेलता हूँ। बिशप जाएगा एच फोर या फिर आप डायरेक्टली खेल सकते हो ए सिक्स। अब पॉइंट क्या है ए सिक्स का? ए सिक्स का पॉइंट ये है कि अब जब बिशप डेवलप होगा या फिर ई टू पे हो या डी थ्री पे, हम क्या करेंगे, डी कैप्चर सी फोर, अब बिशप कैप्चर सी फोर और उसके बाद pawn to B five. This is the point. Bishop पे अटैक है, बिशप मूव हुआ और अब बिशप बी सेवन। अब देख रहे हो दोस्तों आपका ये बिशप है वो निकल गया, ठीक है। और अब आपको जो मेन चीज़ ध्यान रखनी है वो है सी फाइव ब्रेक, ठीक है। यहाँ पे अगर वाइट ए थ्री खेलता है तो उसका प्लान सिंपली है बी फोर और उसके बाद आपका जो ये C seven C five break है वो ऑलमोस्ट नामुमकिन सा हो जाएगा। तो फिर आपका जो है सी सेवन पॉन है वो काफ़ी वीक हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि एक ओपन फाइल पे भी है और बिशप जी थ्री वगैरह सब आके सी सेवन पॉन पे प्रेशर बिल्डअप कर सकते हैं। तो इसीलिए जैसे ही ए थ्री होता है आपको खेलना है सी फाइव ब्रेक और उसके बाद ब्लैक के सारे पीसेस डेवलप है और ब्लैक को गेम में कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। और Queen's gambit decline में जो आपको मेनली स्क्वायर पे फोकस करना है वो है D five and E four, ये चीज़ आपको हमेशा याद रखनी है, ठीक है। तो ये तो ये था कि जब रुक सी वन वगैरह सब खेल के करे, लेकिन जब हमने ए सिक्स खेला यहाँ पे तब वो क्या करना चाहता है, वो जानता है कि मैं पॉन मार के बी फाइव खेलने वाला हूँ, तो फिर वो ए फोर भी खेल सकता है, ठीक है ना, बी फाइव को स्टॉप कर सकता है। दोस्तों इस केस में क्या होगा दोस्तों कि जो वाइट है, ठीक है ना, वो ए फोर खेल के ये वाला जो बी फोर स्क्वायर है उसको वीक कर रहा है, ठीक है, और क्वीन साइड उसकी पूरी वीक हो जाएगी। तो उस केस में हम सिंपली बी सिक्स खेलेंगे और बाद में बिशप बी सेवन खेल के अपना बिशप डेवलप करोगे, ठीक है। जैसे कि बिशप जाता है यहाँ पे तो फिर हम खेलेंगे बिशप टू बी सेवन और ये ब्लैक की गेम अच्छी है, ब्लैक को इस गेम में कोई दिक्कत नहीं है। एक और चीज़ देख लेते हैं, जैसे कि ए सिक्स खेला तो ब्लैक खेल सकता, सॉरी वाइट खेल सकता है पॉन टू सी फाइव। इस केस में क्या करेंगे, इस केस में कौन सा ब्रेक, तो सबसे पहले तो pawn C five to C six हम प्रिवेंट करेंगे with pawn to C six. और जैसे कि ब्लैक खेलता है बिशप डी थ्री, तो यहाँ पे हम खेल सकते हैं ये वाली move pawn to E five. आप सोच रहे हो क्या यार पॉन सेक्रीफाइस, हाँ पॉन सेक्रीफाइस है, लेकिन अगर पॉन कैप्चर पॉन तो फिर नाइट ई एट। और आप देख रहे हो या तो सी फाइव पॉन या तो ई फाइव पॉन, दोनों में से एक पॉन चला जाएगा। जैसे कि bishop capture bishop, queen capture bishop, दोनों में से एक पॉन तो गया ही समझो।
ठीक है, और फिर ब्लैक को कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि ये पॉन जैसे ही निकलता है ई सिक्स ई फाइव से आपका बिशप जो है लाइट स्क्वायर वो ओपन हो गया। तो देखो मैंने दोस्तों आपको सब दिखा दिया कि आपको इस लाइट स्क्वायर के बिशप को पर्टिकुलरली कैसे ओपन करना है। अगर वाइट जो है वो C four to C five खेलता है या फिर पॉन टू ए फोर खेलता है या फिर नॉर्मल बिशप डी थ्री वगैरह खेलता है तो ठीक है। तो मुझे आशा है मेरा वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। ठीक है, अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।